वीर स्पिर्दवाना तोरा सागता है प्रोग्राम सचसाच वेच जी ड़क्ट साब सागती अगली इमेल वीर बोवी संग जी दी है ए लिखते हैं ड़क्टर साब जी ओ ए मैं पहली वार कुछ लिख रहे हां जे पुल्चक हो जावेता खाल साजी माफ कार देना मैं हर दिन तोड़ा प्रोग्रम देख दा हां जी तोड़ा प्रोग्रम सचसाच बोट ही अगांवदू है नमें सोच नू अगली आके तुर्दे हो तुसी वाहिगरू चड़ी कला रखे इस वेच कोई चाक्षुबा नहीं कि असीस के आज साधी कौम नू बोट खत्रयां सरवन कारणा कोई लिखता है खालस्तान किद्ना बढ़नु कोई लिखता है सेख कौम के खत्रा ओखत्रा मैं कोई मैसलता नहीं देश सक्दा क्योंके मैं आप पति थाいます पर गुर नानक देव जी दे खालसा जीओ, खत्रा बक्रियां ते पेड़ानू हुन्दा है, शेरानू नहीं, याद करो ओ वेला, साड़े ते ता ओ मुश्कला अजे आयां ही नहीं, जड़ियां गुरु साहबान तो हो गुजरियां, मैं कई वार सोचां विच गुम जान्दा हां के ओ खालसा जड़ा सवा लखनल लड़ चुका है, ओ खालसा जीओ, दस गुरु साहबान दियां जीवनियां पड़ लवो, डर नहीं लगेगा, बाकी रही खालस्तान दीगाल, डक्टर साहब, मैं सोचदा हां की असी खालस्तान रेंदे काबल हां, ओ खालस्तान जड़ पाई गुर्दास जीदा इशारा है, जड़ा पगत रविदास जीदा सुपना सी हलीमी राजदा, मैंनू लगदा, सानू पहला आपनी सोचनू ब्लांद करना पवेगा, जात पात मुक्त होना पवेगा, गुर्दवरा सहबांदियां परबंदक मेटियां नू एक पाणवाले नू ए सोचना पवेगा, कि असी की करना है, हिंदू दे गुलाम रहना, जा, आपना कार बनावना, ओ सिखो, ओ गुरु दे सिखो, कुछ सिखो, एक पंची भी किसे ओपरे का रच नहीं रंदा, असी ता इनसान हा, गुलामा दी कोई जिंदगी नहीं हुन दी, गुलामा नू छित्तरी वर्दे ने, कोई जादा दूर नहीं, इंडिया 1947 ही अजाद होया, सौरी, अजाद होके गुलाम होया, आज भी रानी दा गुलाम है, निपोलियन ने एक छोटी जही कीडी तू सिख्या, कि ए नहीं हार मन दी, मैं के में हार जावा, बस, लोड है, एक मुठ होके सोच विचार करन दी, आपने गुरु साहबान दे जीवन तू सिखन दी, वाहिगुर्जी का खाल सा, वाहिगुर्जी की फते हैं, जी ड़ुर्साँ, वीर बाबी सिंग जी दा, बहुत बहुत आनवाद, बेशक उना दी पहली इमेल है, और उनने वी क्या भ प्रेरना देना आल ही हो सोच देने, जी जी और उनना दी सोच दे विच काफी सपश्टता है, सिर्फ एक कन्फूजन है जिदा हमें जिकर बात कर दें, जी, सब तो पहला तो उनना ने प्रोग्राम दी शिलागा किती है, जी, उनना ने सानु अगां वदू के है, जी, जी, जी गाल है, सिता फंडामेटलिस्ट जहां पिछांक ही चूँ सुन सुन के के वरी आख जान दे है, कई कैन गे जी तुसी ता ठारवी सदीच बैठे हो, दुनिया के थे पहुंच गई, जी, हुन के डे तुसी देशां दी गाल कर दे हो, हुन के डे तरमते अदारत मुल्क ब बन गया, दुनिया दी दूसरी तीसरी है, ताक्तां देना, यॉर्प देना, मकावला कर दे, तुसी मुठी परसे खुते की कर लोगे तो अनुता हुई जड़ायों कुचल के राख देने, पर वीर बाबी सिंग जीनों साड़ी सो चगां वदू लग दी है, और वो समय देन है, कि अगां है, कि विचकार है, बिना इस बैस पे है, साड़ा है यतन हुंद है, कि हर इशू नू सिख नुक्ता निगा तो देखना, जी और जीवन शैली नू गुरुमत से दानतां दी, रोशनी दे विच बियानना, जीडिया समस्यामावी ने, सिख समाज दे अंदर, ज तो दूसरे हैं दे नार डील कर देने, सो असी ए चौक्टा अपने मान दे विच नहीं बनाया हुआ है, भी साड़ा दाइरा कार पिछे नू है, कि अगे नू है, असी सिख नुक्ता निगात हों, गुरुमत दी रोशनी दे विच समझन दी कोशिश कर दें, हो सकता है, असी पिच बहुत वार इसी कहने हैं कि बहुत खत्रे ने सानु, एक खत्रे है, उखत्रे, पर उना ने इसनु बड़े लाइटर अंदास्च एगल कही है, कि अभी खत्रा तां पेड़ा बक्रियानों होंदा है, शिरानों तां नहीं होना चाहिए देखो गलतां गलदी खातर ठी है, चड़ दी करा दी खातर भी ठीक है, पर तुस्हीं कह देवी जड़ी जड़ी जमीनी हकीकत है, जैनों ग्राउंड रियालिटी कहने ने, उन्हों अक्षों पर रोखे करके सिर्फ रेटरिक दे उत्ते सर्वाइव नहीं कर सकदे, ये ठीक है वी है, शबद संद पिंडर दुकानों दबा दुन दियाने, एक वंजा गदे, सो काल्ड डेमोक्रेसी दे सिस्टम चो अनूंजा शेरा नाड़ों से आने ने, बहु गिनती जड़ी है, वो पावर अथ्यान दी है, दे पावर दे बालबूते नाड, काट गिनती हैं दे, जड़े उन्हा दे सारे ही चे exaggerate नहीं कर दे, जड़े लोग कहन देने भी खत्रे ने, सच मुछ ही अज असी उस situation चा आके खरो गए हैं, कि जेस नूं डू और डाई वारी situation, जे, अज फिल्मी दुनिया हुए, छोटी स्क्रीन हुए, वड़ी स्क्रीन हुए, काल भी जखर कीता सी, असी इस सवाले ना, क कि क्यों उना दे उत्ते हिंदू कल्चर हावी हो रहे, कि में साधे परवारां दे विच पततपुना ता है इसी नश्यां दा दौर इस कदर चलाया है अजैंसिया ने, के पंजब दे मुंडे कुडिया नश्यां दा शेकार ने, जे, नश्यां तो भी पहला, आठ जा, नौ स दे ने, और उचबान वड़ा है, तमा को आठट नौनो साल दे बच्चे, ठानी रुपई है, दो रुपई है, स्कूलां दे बार मेंड़ते है, जे, हुन ये जड़े चैलेंजिज ने और जमें सारा नकली गुरूडम, कोई आशु तोश और कोई कूड सौदा और कोई पन इस नो जड़ा इस दी एमियत नो ना कटाई है, जे, चैलेंजिज ने, बार जड़े उना दी स्पिरिट है, वीर बाबी सिंग जड़े असी उन्हों एडमायर कर दे, के चैलेंजिज नो देखके, उना दा एनलसिस करके, उना नो समझ के, फिर शेर दी तरह इना डील कर लि खाए, तो फिर इस ता मतलब ही एक है के ओडर पोक नहीं है, ओगदर नहीं है, और ओशेर जान दा है कि अभी सौ साल दी घुलामी दी मैं जिन्दगी नहीं है, मैं एक दिन दी अजादी दी जिन्दगी लेई, अपनी जिन्दगी कुर्बान कर सकते, जे, और उना ने बिल कुछ अपने थे हास तो सिखन गुरु साब दा जीवन ही पाड़ लें, उना दे अंदर टेंदी करा नहीं आएगी, एक तहां ते ओ थोड़े जे कन्फ्यूज हुन दे ने, जिदो अधियातम दी गालच ज्यादा चले जान दे ने, यह नहीं है भी अधियातम चे जाना कन् माइंड है, जेस्ता जिकर, बेगाम पुरा, शेहर को नाओ, अधियातम दी दुनी हैं, जहां जदो असी राज न चाहूं, मुक्त न चाहूं, मान प्रीत चरन कम लारे, यह गाल कहने हैं, तो बेशक यह प्रेम दी गाल है, कि भी मैं तेरे प्यार चहे वाई गरू, मैंनो राज, मुक्ती, कुछ नहीं चाहीद है, पर यह जड़े साड़े विरोधी ने, जहां विदिन, साड़े जड़े अपने जम्यवारी तों, अपने फर्जांतों पगाडे ने, वो इस किसम दे कांसेप्ट नो वर्त देने, खालस्तान दी गाल नो डिल्यूट करन दे रही, क कि जी पहला खालसे बांड़ जो, खालस्तान आप भी बांड़ जाएगा, कि जी सानु को टेसले ही पर आ रही है, क्योंकि असी से खनी हैगे, जी, हुन जीड़े ता मरे, शहीद हुए, उतस बहुत है उना चूं सिखी दे लई हासास के जाना कुर्बान करन वाड़े सी, व उननों उसी किवे का सकते सी, एक आँगे भी उननों पनिश्मेंट मिली है, क्यों से खनी है कि जीड़े सानु मारन वाड़े ने, एक इन्ने, एक हिंदू ने, जो जाहर है कि यह ता है, साड़े गलत फैसले ने, संतारी दे विच, सानु इना दे ट्रैप चले आंदा है, सो जे सुनों, गुरु अर्जन साब ने, हले मीराज, क्या है, ए इनफेक्ट उस अदे आतम दी दुनिया दा एक कांसेप्ट जड़े, उप रेक्टिकल ग्राउंड दे उत्ते, पुलिटिकल एक एंटिटी नो, एक राजसी स्टक्चर नो सर्जन दे लई है, जो खालस्तान द ही जड़ा है, उन्हाने जड़ी रेमेडी देती है, इलाई देताओ, बलकू ठीक है, जे, उन्हाने क्या भी सोच बुलंद, जात पात तो सच्टकार है, जे, इनकलाबी सोच, कोई शाक नहीं है, ये बड़ा जरूरी है, जात पात दा कोड, इस तो साड़ी जान चुटे, जे, और फिर उन्हाने जड़ी गल, फाइनल किती है, वो बहुत पाइदार है, और मैं समय नहीं भी उदिछ मैं, और शायद कोई भी गल एड़ नहीं चंगी कार सकता है, जे, जे, उन्हाने बड़ी मजबूती नड़ किया है, कि पंच्छी भी उपरे कार्चनी रहन दे, जे, जे, पिलकुम, और ये गल, जदो यसी अजाद दी गल कर दे है, अजाद अकाश दी गल हुन दी है, पिंज्रे दा तोता गुलाम है, जे, ते असमान दा शा, सवार, असमान दा शाही, शाहीन, बाज, पंच्छी, खुलियां और डारियां मार दे, जे, फिर उन्हाने क अजोर, बाबदार, ने जिकर कीता है, जे, तो फिर उन्हाने ने नपॉलियन दे हवाले ना रे गल कीती है, नपॉलियन दे शाहीन दे हवाला नहीं है, किंग ब्रूस, एंड दा स्पाइडर, जे, कि स्कॉटलेंड दा, किंग सी ब्रूस, दो चार वरी लड़ेया, हार गय तो उन्हें देखिया कि अभी एक स्पाइडर एक छोटी जी गेड़ी जड़ी ओपर नो चड़न दी कोशिश का रही है हर वार थल्ले वह स्पाइडर डिक पेंदे आठ दास वार उन्हें ट्राई किती लेकन डिकदा रहा है स्पाइडर थल्ले फिर एक वारी उत्ते फिर फाज कठी करदा है फिर लड़ दा मैं जित्तां गया और किंग बुरूस ने बाद दे विच जंग जित्ती और राजा बने और अजवी ऑग किंग बुरूस होए जहां उन्हा दा जड़े दूसरे हीरो ने इन्हा दे उत्ते ब्रेव हार्ड फिल्म भी बढ़ी है जी सारे स्कॉट्स ते लही प्रेरना दा कारण ने उन्हा दी प्रेरना जोई दो हजार चौदा दे विच जड़ा प्रेव साइट राइश हुमारी हों जा रही है स्कॉट्लेंड जो खलोते स्कॉट्श नेशनल पार्टी बनाई और उनने फैसला करने अगरे साल के उनने बने बने को माश रही तो हाग